भगवान जी के खर बहुत सारे लोग है ना अब अगर पंडिट जी सिर्फ हमारे दादा जी के लिए खाना खाएंगे तो फिर दूसरों के दादा जी क्या खाएंगे लेकिन फिर मेरे दादा जी तो बाकी कि तन भूख करें जाएंगे ना तुम जवाब सुनते भी हो या उसमें सवाल डूनते हो चलो चलो यह टिफिन लो और वाच्मान के साथ मंदिर जाओ और पंडिट जी को खाना किला के वापस आजाओ ठीक है लेकिन अभी तो मेरे फेवरेट शो आने वाला है बिटा प्लीज देखो पापा सेंगपपूर गय जल्दी जाओ और वापस आजाओ लेकिन दादा जी तो अलू पुरी खाते ही नहीं थे उन्हें तो बटर चिकन पसंद था तो तुमने बटर चिकन क्यों नहीं बनाया मंदिर में पंडिक जी आलू पुरी खाएंगे लेकिन वहां भगवान जी के पास दादा जी को बटर तो फिर जल्दी जाओ पंडीजी को खाना कहला के वापसाओ ओके गुप ready for the mission get set go watchman uncle watchman uncle watchman uncle watchman uncle watchman uncle वाल! पंड़ जी, पंड़ जी, पंड़ जी, पंड़ जी, अल्ला के नाम पे देज़ो, अल्ला के नाम पे देदे बाबा, अल्ला के नाम पे देदे, बहुत भूका हूँ मैं, दो दिन से कुछ खाया नहीं हूँ, बच्चा, अल्ला के नाम पे देदे कुछ, मैं क्या है? खाना? खाना? दो दिन से कुछ खाये नहीं, देदे बेटा मेरे दादाजी ने एक साल से कुछ नहीं खाया एक साल से? एक आईडिया दू, आप पंड़त बन गयो लोग आपको खाना भी खिलेंगे और दक्षना भी देंगे पर आपको भीग नहीं मांगने पड़ेगे आईडिया नहीं, खाना चाहिए, खाना बैचे यह दर कोई दूसरा मंदिर है? मंदिर उधर है, और मस्जित उधर लेकिन मंदर तो बंद है भगवान के नाम पे देदे कुछ भगवान के नाम पे देदे भगवान के नाम पे देदे कुछ आप पंदित जी होना नहीं बेटा, मैं पंदित नहीं हूँ लगता आप खलत जगह आगया हो यह गलट जगह है नहीं जगह है, तो सही है आप गलती से आँ गए हो मंदिर अगली वाली गली में है यह क्या है फिर? यह मस्जिद है, अल्ला का दर्बार है यहां क्या होता है? जैसे मंदिर में आप भगवान की पूजा करते हो आप कौन हो? मैं यहां का मौल्वी हूँ. मौल्वी मतलब? जैसे मंदिर में पंडित होते हैं, जैसे मंजिद में मौल्वी होते हैं. तो आप दोनों सेम हो? हाँ, मतलब एक तरीके से कह सकते हैं. आज मेरे दादेजी की बरसी है, आप प्लीज ये खाना का लीजी मैं क्यो? क्यो क्या आप मजजिद के पंडेत हो ना? नहीं बेटा, ये खाना मेरे लिए नहीं है पता है, ये खाना दादाजी के लिए आप ये खाना इधर खाओगे, उन्हें वाब बटर चिकन मिलेगा उन्होंने एक साल से कुछनी कहाए, आप प्लीज ये खाना खालीजी पेटा, तो मंदीर क्यों नहीं चले जाते? मैं गया था, मैंने बॉट ढूंडा, मैं कोई भी नहीं था पेटा, जो काम पंडित कर सकता है, वो मौलवी नहीं कर सकता अभी आप इने तो कहा, कि आप दोनों सेम हो खाना ही तो खाना है, इसमें लड्डू भी है अरे अब आस समझ क्यों नहीं रहे हो पंडित और मौलवी सेम होके भी अलग हैं आप अल्ला के नाम पे खा सकते हैं फर्स करो मैंने खा लिया पर भी तुम्हारे दादाजी को नहीं मिला तो अब क्या पंडित जी से कम पावरफुल हो तुम्हारा काम मंदिर में हो सकता, यहां नहीं क्यों, मंदर और मस्जित में क्या फर्क है तुम किस भगवान को मानते हो शेव जी तो शेव जी की पूजा करने के लिए हनुमान मंदिर जाते हो क्या नहीं ना, यही फर्क भगवान और अल्ला हमें है लिकिन मम्मी कैती है कि सारे भगवान से मैं वैसे अल्ला कितने है अल्ला तो ऑप थी है गहता? तो आप इन्हे शेहां इसेरो के स allons से हो, कि भागमान और आलला सेमी है जैसे मेरा नाम राहूल है मम्य हो मेरे को टिककू बुलाते है पापय जो लाते है मेरे दोस मेरे को राहू लाते है लेकिन हुटों में ही कि राहूल वैसे ही शिवजी, अल्ला, हनुमान, सब सीमी है लेकिन यहां सिर्फ अल्ला मिलते है अल्ला सिर्फ मस्जिद में ही मिलते है नहीं, अल्ला तो सारे जहान में मिलते है इस सड़क पे? हाँ मॉल में? हाँ सब्सी बजार में? हाँ मंदर में भी? हाँ भाईया तो फिक मर्जुद में भवान क्यों नहीं मल सकते वैसे अगर मैं अल्लाइ से कुछ मांगना चाहू क्या वो मेरी बाद सुनेंगे बिल्कुल, बिल्कुल सुनेंगे तो अगर अल्लाइ मेरी बाद सुनने को तयार है तो आप क्यों नहीं सुन रहे हैं? कौन सा लट्डू है? मेरे दाल्ड़जी भी हमेशे लट्डू से ही शुरू करते हैं और ये दक्षना नहीं बेटा ये किसी घरीब को दे देना ओके बाए उम्र जहनत कभी कुछ ऐसा न सिखा पाई वो सच्चाई जो भोली आखों में दिखाए कौशनी भरे दिलों में नांधेरों का निशा हो हर नजर में बशर में मौला तेरा ही दुभाई